आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल DIY Terrace Gardener कम चेपेज गार्डनिंग एवर में और मैं आपका गार्डनिंग दोस्त फिर से आया हूँ एक औरने फ्रेश वीडियो के साथ और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे How to Care a Hibiscus Plant के बारे में कैसे हम गुढल के पौधे की देखबाल आसान इसे कर सकता है जानेंगे आज की इस चोटी सी वीडियो में देर सारे कोस्चेंस होते हैं जैसे की हिबिसकस के पौधे को कुन सा फरेटिलाइजर डाले कब डाले? हिबिसकस के पौधे को कईसे वाटरिंग करे? और कब करें साथ ही साथ हिबिसकस के पोदे पर धेर सारे पेस्ट आते है जैसे कि मिली बग उसको कैसे कंट्रोल करें इसके बारे में सारी जानकारी हमने आज की इस वीडियो में लाई है तो वीडियो को पुरा जरूर देखिएगा अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए है तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकोन भी जरूर दबाईए ताकि जब भी ऐसे नएने वीडियोज हम आपके लिए लाए आपको नोटिपिकेशन मिले तो चलिए चानते हैं गुड़हल के पौधों की हम देखबाल कैसे कर सकते हैं तो टीप नंबर वन आपको हिबिसकस के पौधे कौन से महीने में ग्रो करने चाहिए अगर आप पौधे नरसर इसे परचेस करता है या फिर कटिंग की मदद से ग्रो करना चाता है तो रेनी सीजन काफी अच्छा मोसम होता है रेनी सीजन में पौधे काफी अच्छे से ग्रो हो जाता है विंटर के सीजन में भी आप ग्रो कर सकता है अगर आप summer season में grow करना चाहेंगे तो वो बिलकुल भी परियाप्त मोसम नहीं होता हिबिसकस के पौधे 16 degree Celsius से लेकर 32 degree Celsius की बीच में आसानी से grow हो जाते है अगर summer season में हम grow करना चाहेंगे तो temperature काफी बढ़ जाता है आपका पौधा मर भी सकता है और अच्छे से grow भी नहीं होगा इसलिए मैं आपको suggest करूँगा आपको पौधे rainy season में ही grow करना चाहिए या फिर winter season में भी हिबिसकस के पौधे आप आसानी से grow कर सकता है हिबिसकस के पौधे कटिंग की मदद से कैसे उगाने हैं उसके बारे में भी हम वीडियो लाने वाल है तब तक के लिए हमारे YouTube चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करके रखे अब हम बात करेंगे tip number 2 हिबिसकस का पौधा हमें कहा रखना चाहिए हिबिसकस के पौधे को अच्छी तरीके से grow होने के लिए और उस पर अच्छी तरीके से flooring आने के लिए 6 गंटों की दूप आवश्यक होती है इसलिए आप हिबिसकस का गुड़हल का पौधा उसी जगा रखे जहां कम से कम 6 गंटों की दूप आती हो रही बात summer season की जैसे कि हम सभी जानता है summer season में temperature above 40 degree Celsius हो जाता है और गुड़हल के हिबिसकस के पौधे को grow होने के लिए परियापत temperature होता है 16 degree Celsius से लेकर 32 degree Celsius उससे ज़्यादा भी हो गया चलेगा 35 degree Celsius चलेगा लेकिन 40 degree Celsius में दूप के कारण पौधा मुर्जा जा सकता है मर सकता है इसलिए summer season में आपको पौधों का विशेज द्यान रखना है इसलिए summer season में आपको पौधों को इंडोर में ही रखना है उसे ज़्यादा धूप में बिल्कुल भी ना रखे अब हम बात करेंगे tip number 3 हिबिसकस के प्लांट को कब कैसे और कोल सा फरेटिलाइजर अपलाई करना चाहिए एक बात मैं आपको जरूर बता दू हिबिसकस के प्लांट को मैगनेशियम, पोटाशियम और जिंक की काफी ज़्यादा मातरा में आवश्यक्ता होती है इसलिए मैं आपको और्गैनिक फरेटिलाइजर में एक फरेटिलाइजर सजिस्ट करूंगा आपको पोल्टरी फरेटिलाइजर का इस्तमाल करना चाहिए पोल्टरी फरेटिलाइजर में पोटाशियम और मैगनेशियम के साथ-साथ जीन्क का भी भरपूर मात्रा होती है जो आपके पौधे को अच्छी तरीके से ग्रूव करने में साथी साथ पौधे पर धेर सारी फ्लावरिंग नाने में भी काफी मदद करेगा सिंपली खुरपनी के मदद से आपको कुछ इस तरह पौधे की मिट्टी पौधे की आसपास की मिट्टी खुरेत देना है और उसके पाद जो आपने मिट्टी में पौधरी खाद मिक्स किया है उसको सिंपली उसमें कुछ इस तरह आपको मिट्टी में मिक्स कर देना है अगर आप poultry खात purchase करना चाते हैं तो मैं link description में दे दूंगा आप वहाँ से poultry खात purchase कर सकते हैं अगर आपने आपके घर में गमले में पौधे लगाए है हिबिसकस के पौधे लगाए है तो मैं आपको एक बाद जरूर बता दू जो मार्स से लेकर अक्तूबर महीने के बीच का जो समय होता है उसे हिबिसकस प्लान के लिए क्रूशियल स्टेज माना जाता है काफी पुर्ण समय माना जाता है इसलिए मैं आपको एक बाद जरूर सजेस्ट करूँगा अगर आप हिबिसकस के पौधे पर फरिटिलाइजर अपलाई करना चाते है तो मार्स से लेकर अक्तूबर महीने के बीच में आप जरूर फरिटिलाइजर अपलाई करे कुछ इस तरह के आप यनपी के या फिर डिएफी फरिटिलाइजर भी अपलाई कर सकते है जो वाटर सोल्यूबल होते है और अपलाई करने के लिए भी काफी आसान होते है कुछ इस तरह आप डॉटकास्ट कर सकते है या फिर कुछ इस तरह के लिकविट फरिटिलाइजर भी आप हिबिसकस की पौदे पर apply कर सकते है आपको किसी भी agriculture shop में आसान इसे मिल जाएंगी अगर आप यह purchase करना चाहता है तो मैं आपको link description में दे दूँगा आप वहाँ से भी purchase कर सकते है normally इसे पानी में मिलाना होता है आप एक glass ले सकते है उसमें आप एक ढखकन यह liquid fertilizer apply कर सकता है कुछ इस तरह का यह fertilizer हो चाता है इसे आपको normally जो roots होता है जो जड़े होते हैं उस पर आपको कुछ इस तरह डाल देना होता है धेर सारे फूलों के रूप में आपको इसके result काफी अच्छे दिखाई देंगे अब हम जानेंगे चवती और सबसे important tip how to watering a hibiscus plant hibiscus के पौधे को हमें पानी कैसे देना है watering कैसे देना है इसके बारे में अब हम बात करेंगे जब आपको hibiscus के पौधे के उपर छोटी छोटी कडिया दिखाई देंगी तब आप यह समझ जाएगे हibiscus के पौधे को अब जादा मात्रा में पानी की आवश्यक्ता है अब जादा मात्रा में पानी की आवश्यक्ता है इसका मतलब यह नहीं कि आप उसे over watering करेंगे हibiscus के पौधे को आप उतना ही पानी दे जितना उसे जरूरत है इस बात का ध्यान आप जरूर रखे मिट्टी फीग जानी चाहिए हिबिसकस के प्लांट की मिट्टी सुखी नहीं रहनी चाहिए इसी बात का आपको ध्यान रखना है अगर आप ज्यादा मात्रा में पानी देंगे तो जो पोधे के नीचे की जड़े है वह सड़ सकती है इसल जितना जरूरत है उससी मातरा में आपको पानी देना है अब हम बात करेंगे टीप नमबर 5 हिबिसकस के पौधे की कटाई च्टाई यानि की प्रूनिंग कैसे करे यदि आप आपके घर में हिबिसकस का पौधा ग्रू कर रहे है तो उसकी कटाई च्टाई करना प्रूनर की मदद से आप वह ब्रांच आसानी से कट कर सकता है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, जो एक ब्रांच होती है, जो मेन ब्रांच होती है, उसकी उपर आपको दो से ज़्यादा ब्रांच दिखे, तो जो तीसरी ब्रांच है, उसको आपको नॉर्मली कट कर दे करूंगा अगर आपने भी अगर आपके घर में हिबिसकस का पौदा ग्रो किया है तो उसके आप प्रूनिंग अवश्य कीजिए जो तीस्री ब्रांच होती है जो जादा content होता है जिसे isopropyl alcohol का जाता है और isopropyl alcohol milibux को कंट्रोल करने में treat करने में काफी मदद करता है इस पर मैंने एक detailed video बनाई है उस video को देखने के लिए आप उपर दिये गए आई पर क्लिक कीजिया लिंक description में है इसके result मुझे 100% मिले और काफी फाइदे मन्द है यह आईसू प्रोपाइल अलकॉल तो वीडियो को अवश्य देखिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है तो कुछ इस तरह आप इन मिली बक्स को आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं आशा करता हूँ यह चे टिप्स आपको हिबिस्कस का प्लांट ग्रो करने में और उसकी देखबाल करने में काफी मदद करेगी नीचे एक हिबिस्कस की प्लेलिस्ट हमने बनाई है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप उसे भी अवश्य विजिट दीजिए साथी साथ अगर आप हमारी यूट्यूब चैनल पर नए है तो कैनल को अवश्य सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन भी जरूर सब्सक्राइब आइए ताकि जब भी ऐसे नए नए वीडियो जम आपके लिए लाए आपको नूटिफिकेशन मिलें